बहुत खर्चा घटेगा और दवा छिड़कते हैं जो खेत में पेस्टिसाइट वो बंद कर दें तो आप बोलेंगे फिर क्या करें? यूरिया डीयेपी बंद करके गाय का गोबर, भैस का गोबर खेत में डालें अब आप बोलेंगे गोबर और कैसे डालें खेत में? मूत्र ले लो किसी भी जानवर का गाय बैल भैस का दोनों को मिला लो उसमें एक किलो गुड डाल दो गुड और एक किलो डाल का आटा और एक किलो मिट्टी खेत की मिट्टी मेंड की हो तो बहुत अच्छा गोबर दस किलो मूत्र दस लीटर एक किलो गुड एक किलो डाल का बाटा और खेत के मेंड की एक किलो मिट्टी यह पांच चीज़े मिला के ड्रम में रख दू 15 दिन रखा रहने दो 15 दिन में खाद तयार हो जाए फिर इसमें पानी मिला दो कम से कम 200 लीटर तो यह घोल तयार हुआ इसको खेत की मिट्टी पे छड़कना है यह सबसे अच्छी खाद है दुनिया की एक पैसा भी खर्च नहीं होता है यह खाद का इस्तेमाल हजारों किसान कर रहे हैं पूरे देश में और सब अच्छे हो गए जो किसान पहले गेहूं लेते थे यूरिया डियेपी से एक एकड में 10 कुंटल अब उनका गेहूं आता है एक एकड में 20 कु उत्पादन बढ़ गया और जो पैदा हो रहा है को इतना स्वादिष्ट है कि बजार में खूब अच्छे भाव पर बिखता है जो किसान इस तरह से गेहूं करते हैं उनका गेहूं 20 रुपाई किलो 25 रुपाई किलो बिखता है उसको और गैनिक शुद्ध कहते हैं और गैन कि अपने खेत में इस और गैनिक तरीके से खेती करो तो बहुत अच्छा है फॉर्मूला फिर बता देता हूं एक एकड़ खेत के लिए 10 किलो गोबर 10 लीटर मूत्र एक किलो गोड एक किलो दाल का आटा एक किलो मिट्टी तो सीधे छिड़क सकते हैं फसल खड़ी हो तो प इपल कर लेना यूरिया का खर्चा खतम करना अब यूरिया डियपी बंद करेंगे खर्चा कम हुआ फिर हम जो खाएंगे वो शुद्ध हुआ वो शुद्ध खाएंगे बीमारी कम दूसरों को खिलाएंगे उनकी बीमारी कम सारा देश स्वस्त सुखी और निरोगी हो तो कीले मारने की भी दवा घर में बना लो गाय का मूत्र ले लो भैस का मूत्र ले लो 20 लीटर दो ढ़ाई किलो नीम के पत्ते की चट्नी मिला दो इसमें दो ढ़ाई किलो आकड़े के पत्ते की चट्नी मिला दो दो डाई किलो सीता फल के पत्ते की चट्नी मिला दो आदा किलो तंबागो का पत्ता पीस के डाल दो और जो भी आसपास में पेड़ पौदे हैं जिनके पत्तों को जानवर नहीं खाते उनको तोड़ कर चट्नी बना के डाल दो गो मूत्र में या भैस मूत्र में उबाल लो उबाल कर ठंडा करके छान लो फिर 200 लीटर पानी मिला कर खेत पर स्प्रे कर दो सब कीड़े मर जाते हैं सब भाग जाते हैं एक पैसे का खर्चा ले तो खर्चा बचाओ खेती में